हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे हो, आप सभी की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही हो। दोस्तों मेरा नाम है Vikrant and welcome to your YouTube channel mathswala vikrant। आज की VIDEO में SSC CGL 2022 में number system के जितने सवाल आए थे वो सारे सवाल हमने पिक कर लिए। टोटल 52 क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन आसान भी है, कुछ क्वेश्चन अच्छे लेवल के भी है, कुछ ऐसे सवाल भी हैं जो पहली बार SSC ने पूछे थे, तो वो सारे सवाल इस VIDEO में कवर कर लेंगे। हम सारे सवाल करवाने वाले बिल्कुल नहीं है। अगर एक टाइप का दूसरा सवाल दिखाई पड़ेगा तो वो आपके लिए होमवर्क रहेगा। बाकी VIDEO में कुछ भी फालतू की बातें नहीं होंगी, सिर्फ टू द पॉइंट सवाल करवाएंगे, उसका आंसर और फिर अगला। बाकी क्लास कैसे करोगे वो सब लोग सुन लो। तो सबसे पहला काम आपको करना है, कोई भी सवाल हम आपको कराएंगे, आपको VIDEO को पॉज करना, खुद से वो सवाल को ट्राई करना। अगर आपको आता तो आगे बढ़ जाओ, नहीं आता तो जो तरीका हम बताएंगे उसे समझ लेना। बाकी जो सवाल हम छुड़वा देंगे, जो आपको होमवर्क के लिए देंगे, उस सवाल के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कर लिखने। और आंसर कैसे लिखोगे, सबसे पहले आप लिखोगे क्वेश्चन, मान लो 10 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10, फिर आगे डैश, और मान लो सपोज को इसका आंसर 25 आया तो आगे 25, ऐसे ताकि अगर कोई और बच्चा भी उस आंसर को देखे तो उसे आइडिया लग जाए कि इसका आंसर उसका क्या आया है और आपका क्या है। ठीक है, तो इस फॉर्मेट में ही क्वेश्चन के आंसर नीचे कमेंट करना। बाकी अगर आप चैनल पर पहली बार नया हो तो आज से ही ये सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं, जहां पे 2022 में जितने भी SSC ने सवाल पूछे, आज का टॉपिक है number system. अगला किस टॉपिक पे आप VIDEO चाहते हो वो आप नीचे कमेंट के सेक्शन में बता सकते हो। बाकी ये सीरीज आपके SSC CGL के एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। अगर आप ये पूरी सीरीज कंप्लीट करोगे तो यकीन मानो मैथ्स में आप काफी अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो चलिए अब क्लास को स्टार्ट करते हैं। बाकी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 49 की पावर 15 माइनस 1 का भाजक है? मतलब चार ऑप्शन दे रखे, 50, 14, 46 और 8। इन चार में से किस नंबर से डिवाइड हो जाएगा? देखो अगर आपने एक फॉर्मूला पढ़ा हो, ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन, अगर यहां पे एन हमारा ऑड होता है, एन अगर ऑड है तो ये नंबर हमेशा ए माइनस बी से डिविजिबल होता है। ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा। एन यानी कि यहां पर दे रखा 15, तो 49 की पावर 15 माइनस 1 की पावर 15, इसे अगर हम सॉल्व करें तो ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन, ये किससे डिवाइड होगा हमेशा, 49 माइनस 1 से, यानी कि 48 से। 48 का ए की मल्टीपल है 8, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, 8। चलो अगर आपको सवाल समझ में नहीं आया तो VIDEO को पॉज करके दोबारा आप पीछे जा सकते हो और फिर से सवाल को समझ सकते हो, ऐसा कर सकते हो। यही फायदा होता है रिकॉर्डिंग वाली क्लास का। क्वेश्चन नंबर 2 बोला गया 8127 को 8 से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या होगा। बड़ा आसान सा सवाल है, ठीक। अगर किसी भी नंबर में 8 से हम डिवाइड करते हैं तो आखिरी के 3 डिजिट हमेशा चेक किए जाते हैं। तो 127, 127 को 8 से डिवाइड करके देख लो, आपको पता चल जाएगा। तो 8 एकम 8 बचा 4, 47, 8 छंग 48, यानी कि बचेगा कितना, 7। अगर आपको समझ नहीं आया सेवन कैसे आया, तो हमारा था 47 और 8 से डिवाइड करोगे 8 छंग 48 यानी कि माइनस वन, और 8 में एक गया तो 7, तो आंसर क्या आ गया, डी, यानी कि 7। क्वेश्चन नंबर 3 बोला गया x की पावर 9 इंटू एक्स की पावर 5 इंटू एक्स की पावर माइनस फोर इंटू एक्स की पावर 0, ये तो 1 ही होता है, इसे हटाई दो, इंटू एक्स की पावर माइनस सिक्स। जब भी मल्टीपल होता है तो सबको जोड़ देते हैं, तो 9 और 5 ये हो गया 14 और उधर माइनस है और 6 4 10, तो एक्स की पावर 4, ऑप्शन सी। देखो आसान सवाल भी पूछे जाते हैं तो हमेशा सिर्फ टफ के पीछे नहीं भागना है। क्वेश्चन नंबर 4, 27 की पावर 27 प्लस 27, इसे डिवाइड करना है 28 से, हमसे पूछा गया है रिमाइंडर।
देखो 27 की power 27 plus 27 divide by 28। 28 से अगर हम 27 में डिवाइड करें तो हमेशा कितना आएगा, माइनस वन। तो माइनस वन की पावर अगर ऑड है यानी कि 27 है तो हमेशा माइनस वन ही आएगा, प्लस फिर से 27 है तो ये फिर से क्या आ जाएगा, माइनस वन, यानी कि कितना हो गया, माइनस टू। तो 28 में दो कम कर दो, रिमाइंडर कितना, 26 था सन। चलो अगला सवाल, हमें हमसे बोला गया 750 PQ एक ऐसी पांच अंकों की संख्या है जो 3, 7 और 11 से डिवाइड है। हमसे P plus two Q का मान पूछा गया है। देखो जब भी इस टाइप के सवाल आपको दिखाई पड़े तो आप 3 का, 7 का, 11 का अलग अलग ये डिविजिबिलिटी वाला रूल लगाओगे, उससे अच्छा है एलसीएम लेके फटाक से क्वेश्चन को कर दो। कैसे करना समझो, 3, 7 और 11 ये तीनों अभाज्य नंबर है, अगर हम इसका एलसीएम लेंगे यानी तीनों का मल्टीप्लाई कर दे तो आ जाएगा 231, यानी कि ये, ये जो नंबर होगा 750 PQ ये हमेशा 231 से डिविजिबल है। तो सीधा सा सबसे आसान और सबसे बेसिक तरीका जो हमेशा आपके काम आएगा, 231 से डिवाइड कर दो 750। अब P और Q है, इसकी जगह आप 99 एज्यूम कर लो अपने मन से, बाद में जो एक्स्ट्रा होगा उसे हम डिवाइड कर देंगे। आप 0 0 भी ले सकते हो लेकिन 99 हमें ज्यादा सही लगता है, ठीक है। तो तीन बार तो सीधा सीधा जाएगा, तो तीन एकम तीन, तीन तिरका नौ, तीन दूनी छः, ये सात और ये फाइव, फिफ्टी सेवन, एक और नीचे ले आओ 9, अब जाएगा ये दो बार, दो छः चार, अब बचा कितना सात एक और एक, और ऊपर से उतारा नौ, वन वन सेवन नाइन, और मेरे हिसाब से पांच बार और जाएगा, पांच बार और ले लो, पांच एकम पांच, पांच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस ग्यारह, ठीक, कितना बचा चौबीस, दिख रहा है, हाँ ठीक। तो रिमाइंडर बच गया हमारा 24। इसका मतलब अगर हम टोटल में से 24 माइनस कर दें तो वो नंबर हमें मिल जाएगा जो कि 231 से डिविजिबल है। तो 75099 में से अगर हम 24 माइनस कर देंगे तो 75075 ये नंबर मिल गया हमें। इसका मतलब है P की वैल्यू पता चल गई कितनी, 7 प्लस और Q की वैल्यू 5 अगर आ गई तो P plus two Q की वैल्यू अगर निकालें तो P की वैल्यू 7 और Q की वैल्यू पाँच दूनी दस, दस सात सत्रह, ऑप्शन बी। ठीक है, आसान सवाल था मेरे हिसाब से ये तरीका सबसे ज्यादा बेहतर है। मतलब इसके अलावा भी और भी तरीके हो सकते हैं इस सवाल को करने के लिए, लेकिन ये तरीका हमें इसलिए सही लगता है क्योंकि हर बार इससे हो जाएगा। अब आप बस आपको 231 से डिवाइड करना और आपका आंसर निकल आएगा। और भी तरीके हैं लेकिन उसमें एज्यूम करना पड़ता है एक दो बार, मतलब ज्यादा मचमच है। तो ये सबसे आसान है और हर बार काम करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 बड़ा आसान से, अगर आपने अलजेब्रा पढ़ी है उसका कुछ फॉर्मूले पढ़े तो आप आराम से कर पाओगे। एक फॉर्मूला होता है a cube plus b cube का, आपने इस फॉर्मूला के बारे में सुना होगा, ए प्लस बी दूसरे ब्रैकेट में a square plus b square minus a b, बस वही फॉर्मूला का यूज किया गया यहाँ पे। देखो 428 इसे अगर हम ए मान लें तो ये हो गया ए क्यूब प्लस 348 इसे हम मान लें बी तो ये हो गया बी क्यूब बटे 428 इंटू फोर ट्वेंटी एट ये हो गया ए स्क्वायर माइनस ये है ए और ये है b minus a b plus four three forty eight b है बी स्क्वायर।
बस कुछ भी नहीं करना, a cube plus b cube का अगर आपको फॉर्मूला आता तो आपको बताओ नीचे वाला कट जाएगा और बचेगा क्या, सिर्फ ए प्लस बी, और ए प्लस बी यानी कि आठ और आठ सोलह, आखिरी का छह किसमें है, सी में, तो सेवन सेवन सिक्स, जोड़ने की भी जरूरत नहीं है, यूनिट डिजिट से ही काम बन गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, सवाल में बोला गया एक्स सिक्स सेवन वाई एक चार अंकों की संख्या जो नौ से पूरी तरह डिविजिबल है, एक्स प्लस वाई का न्यूनतम मान ज्ञात करो। बड़ा आसान सा सवाल है, लेकिन किसी किसी को इस सवाल में भी टाइम लग सकता है। कैसे करेंगे, देखो आपको पता होगा अगर हमें नाइन से किसी संख्या को डिवाइड करना है तो हमेशा उसके जितने डिजिट होंगे उसका अगर हम सम निकाल लें तो वो संख्या नाइन से डिवाइड हो जाएगी। इसका मतलब हम बोल सकते हैं x plus six plus seven plus y, ये नंबर का सम नौ से डिवाइड होगा। तो सात छः तेरह, तेरह में से अगर एक नौ निकाल दें तो बचा कितना, चार, तो four plus x plus y, ये नंबर नौ से क्या होगा, डिविजिबल। हमसे बोला गया एक्स प्लस वाई का न्यूनतम मान, तो सबसे कम नंबर एस क्या होगा जब ये संख्या नौ से डिवाइड हो जाए। तो आप बोलोगे अगर हम यहाँ पे पांच ले लें तो टोटल बन जाएगा नौ और नौ से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो पांच चार नौ यानी कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ गई, पांच। किसी किसी को अगर ये समझ में नहीं आया कि ये चार कहाँ से आया, तो ऐसा आया सात और छह को जोड़ा बन गया तेरह, तेरह में अगर हम एक बार का नौ हटा दें तो चार बच गया, ठीक है। इसलिए हमने चार लिखा, आप तेरह रख के भी कर सकते थे। अगर हम ये लिख दें तेरह प्लस एक्स प्लस वाई बराबर, ठीक, वो संख्या अब बनानी है जो नौ से डिवाइड हो रही हो, ठीक है। तो तेरह, अब भी देखो अगर पांच होगा तो तेरह पांच अठारह बन जाएगा और हमारा नौ से डिवाइड हो जाएगा तब भी आंसर वही आएगा, ठीक है। अगला सवाल बड़ा अच्छा सवाल है, जिसे आता होगा उसने एक सेकंड में कर लिया होगा और जिसे नहीं आता होगा वो बस सर खजा रहा होगा कि कैसे सवाल को करना है। बड़ा आसान सा सवाल है, सिर्फ फॉर्मूला है और कुछ भी नहीं। हमसे पूछा गया वेटेड अर्थमेटिक मीन, जहां पे एन नेचुरल नंबर दे रखे, ठीक है, और जहां पे जो वेट है वो नंबर्स के बराबर है। तो इसका सीधा सीधा फॉर्मूला होता है two n plus one upon three. सीधा सवाल आया और ये शायद मेरे हिसाब से पहली बार, इससे पहले मेरा सवाल देखा नहीं, बस फॉर्मूला पढ़ा था, तो शायद ये पहली बार सवाल पूछा गया। बाकी आसान था, अगर फॉर्मूला आता होगा तो आप तुरंत कर लोगे। चलो अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर नाइन। एक संख्या में सेवन को जोड़ा गया, फिर उसके बाद जो सम आया उसमें फाइव से मल्टीप्लाई किया गया, फिर जो मल्टीप्लाई बचा उसमें थ्री से डिवाइड किया गया, लास्ट में फोर को घटाया गया, तो बोला गया मैं लास्ट में जो वैल्यू मिलती है वो है सिक्सटीन। तो हमसे पूछा गया मूल संख्या क्या थी, तो हम अपने मन से एज्यूम कर लेते हैं कि हमारे पास मूल संख्या थी एक्स, ठीक है, एक्स संख्या हमारे पास थी, इसमें सेवन को जोड़ा गया तो हम कर देंगे एक्स प्लस सेवन। फिर बोला गया फाइव से मल्टीप्लाई किया गया, फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने। फिर बोला गया गुणनफल को तीन से विभाजित, यानी तीन से डिवाइड, तो तीन से भाग भी दे दिया हमने। फिर बोला गया फिर जो आया उसमें चार से घटाया गया, मतलब चार को घटाया गया, चार घटा भी दिया हमने। अब परिणाम आया सोलह बराबर सोलह। तो हमने कुछ अपने मन से नहीं किया, जो सवाल ने बोला उसे करते चले। तो number system के जितने सवाल होते हैं ना, 90% केस में आपको हड़बड़ाना नहीं, जितना आप आराम से करोगे, सिर्फ number system नहीं पूरे मैथ्स में अगर आप हड़बड़ाओगे नहीं, जो सवाल बोल रहा है उसे लिखते चले जाओ, अपने आप आपका आंसर आ जाएगा। वो बोलते हैं ना लोग कि बिना कॉपी, बिना पेन उठाए आप सवाल को कर जाओ, वो वही लोग कर पाते हैं जिन्होंने पहले कॉपी पे प्रैक्टिस की होती है। चीज़ों को पहले कॉपी पे लिखोगे ना तभी आप मन में कर पाओगे। तो हमने इतना सिंपल सा लिख दिया। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू सॉल्व कर लो, तो ये चार को उधर ले जाएंगे तो बन जाएगा बीस, बीस में ये तीन जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा साठ, और साठ में पांच से डिवाइड करेंगे तो बचेगा बारह, बारह में ये सात प्लस क्या है उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, तो बारह में सात गए पांच, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। बड़ा आसान सा सवाल था। अगर आपको समझ में नहीं आया तो VIDEO को पॉज करके जो चीज हमने बोली सुनो दोबारा और खुद से करने की कोशिश करो। और ये वाले सवाल मुंह जुबानी कर लोगे बहुत आपके लिए अच्छा रहेगा। बाकी पहले कॉपी पे करो फिर मुंह जुबानी भी करने लगोगे। क्वेश्चन नंबर टेन, एक क्लास में एक बच्चे के पास दो टॉफी है, दूसरे के पास चार टॉफी है, तीसरे के पास छह टॉफी है और ऐसे ही सबके पास टॉफी है। आज जो टोटल बच्चे हैं वो है ट्वेंटी फाइव। तो पह-, और हमसे बोला गया टोटल जो टॉफियां हैं वो कितने से डिवाइड होंगी। तो देखो पहले बच्चे के पास दो टॉफी है तो दो, दूसरे बच्चे के पास चार टॉफी है, ठीक, तीसरे के पास छह, मतलब जिस नंबर का बच्चा है उसकी जस्ट डबल टॉफी है। टोटल अगर पच्चीस बच्चे हैं तो जो पच्चीसवां बच्चा होगा उसके पास हम ये बोल सकते हैं कि पचास टॉफी होंगी। तो हमसे सम निकालना और बाद में चेक कर लेंगे ऑप्शन से कि किस नंबर से वो डिवाइड हो रहा है। सम निकालने के लिए टू से लेके फिफ्टी तक का अगर सम निकालोगे तो दो कॉमन ले लो, वो भी कर सकते हो, या फिर सीधा सीधा एपी का फॉर्मूला लगाओ। अगर सम निकालना हो तो N upon two A plus L, यानी कि N upon two first term plus last term. तो एन कितना पच्चीस इंटू फर्स्ट कितना है टू और लास्ट कितना है फिफ्टी, यानी कि फिफ्टी टू बटे दो, ये आ गया। हमसे पूछा गया किससे डिवाइड हो रहा है, तो पच्चीस और बावन है, ग्यारह तेरह से हो नहीं सकता, पाँच से हो सकता है पर सात से नहीं हो सकता, और ये भी नहीं, एक ही ऑप्शन है पाँच और तेरह, पाँच से पच्चीस कटेगा और बावन जाएगा तेरह से, तो पाँच और तेरह से ये डिवाइड हो जाएगा। क्लियर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, दो संख्याओं का अंतर दे रखा वन फाइव सिक्स फोर, बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर छह भागफल और शेषफल उन्नीस प्राप्त होता है, छोटी संख्या ज्ञात करो। ठीक है, समझते हैं। दो संख्याओं का अंतर है वन फाइव सिक्स फोर, तो संख्याएं एक ए है माइनस बी बराबर वन फाइव सिक्स फोर। बोला गया बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग देने पर भागफल छह आता है और शेषफल उन्नीस प्राप्त होता है। इसका मतलब अगर हम बड़ी संख्या यानी कि ए की वैल्यू निकालें तो छोटी संख्या में जब भागफल छह आता है तो छह से मल्टीप्लाई कर दो और शेषफल को जोड़ दो उन्नीस, ये आ जाएगा। कुछ लोगों को ये लाइन समझ में नहीं आएगी, अब समझने की कोशिश करना, इसी को हम बेसिक से एक बार समझा दें, दस सेकंड लगेगा। ए से अगर हम सॉरी बी से अगर हम ए को डिवाइड करते हैं, बी छोटी है, ठीक है, तो सवाल में बोला गया भागफल आता है छह, यानी कि छह टाइम गया होगा, उसके बाद शेषफल बचा है उन्नीस, उन्नीस बचा होगा हमारा रिमाइंडर, ठीक। तो अगर हमें ए की वैल्यू निकालनी है तो बी का छह में गुणा कर देंगे और उन्नीस को जोड़ देंगे। ऐसे ये वाली लाइन हमने सीधी सीधी लिख दी कि ए बराबर B into six plus nineteen, ठीक है।
अब कुछ भी नहीं करना, आपसे छोटी संख्या यानी कि बी की वैल्यू पूछी गई तो ए की वैल्यू ऊपर पुट कर दो, तो ये हो जाएगा b into six plus nineteen minus b बराबर वन फाइव सिक्स फोर। तो बी इंटू सिक्स और माइनस बी, तो ये हो गया फाइव बी बराबर उन्नीस को उधर भेज दो तो चौंसठ में दस गए चौवन, चौवन में नौ और गए तो बचा हमारा पैंतालीस, तो पंद्रह पैंतालीस। बी बराबर क्या होगा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच नौ पैंतालीस, तीन सौ नौ। छोटी संख्या हमारी क्या आ गई तीन सौ नौ। अगर बड़ी संख्या निकालनी होती तो बी की वैल्यू पुट करके ए की वैल्यू निकाल लेते। आसान था ना। अगर किसी को ऐसा लग रहा है हम जल्दी जल्दी करना है तो भाई ये रिकॉर्डिंग सेशन है, यहाँ हम फालतू की बातें बिल्कुल करने वाले नहीं, और जितनी जल्दी करेंगे तो आपका टाइम, अगर आपको लग रहा है जल्दी जल्दी कर रहा है तो वीडियो को पॉज कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये सवाल अभी थोड़ी देर पहले हमने ऐसा करवाया था तो ये हम नहीं करवाएंगे, ये आपके लिए होमवर्क है। तो इसका आंसर आप लोग हमें बताओगे नीचे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या दो, तीन और पांच से विभाज्य है? देखो भाई बड़ा बेसिक सा सवाल है और अपन इसे ऑप्शन से निपटाते हैं। दो, तीन और पांच है, पहले पांच चेक कर लेते हैं। पांच का मतलब आखिरी में जीरो या पांच आना चाहिए, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, ठीक। उसके बाद बोला गया है दो, तीन और पांच, पांच वाला ऑप्शन खत्म हो गया। अब दो और तीन से चेक कर लो, तो ये भी दो से डिवाइड हो रही है, ये भी दो से डिवाइड हो रही है, ये भी हो रही है, ठीक है। अब पांच से चेक कर लो, सॉरी अब तीन से चेक कर लो। अब तीन की बारी, पाँच चार नौ, छः कट गया, सात सात चौदह और छः बीस, तो ये तो नहीं कट सकती। तीन का क्या होता है डिविजिबिलिटी का रूल, सम को चेक करते हैं, वही चेक कर रहे हैं अपन। तीन दो पाँच चार नौ, ये यहाँ तक कट गया, सात पाँच बारह ये भी कट गया और ये छः भी कट गया। ये ऑप्शन सी हो सकता है। अब डी को चेक कर लेते हैं, चार दो छः ये कट गया, पाँच छः ग्यारह सात अठारह ये भी कट गया, और तीन दो पाँच ये भी नहीं हो सकता। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा। तो इस टाइप के सवाल को ऑप्शन से उठाओ, आराम से हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वह निकटतम संख्या जो एट सेवन फाइव जीरो वन से बड़ी और सेवन सिक्सटी फाइव से पूरी तरह विभाज्य है, ज्ञात करो। बहुत आसान सवाल है, ये आप लोग घर से करोगे, ये आपका क्या है, होमवर्क, ठीक। इसका आंसर आप हमें नीचे बताओ कमेंट सेक्शन में। अगला सवाल, सेवन की पावर फोर्टी टू को फोर्टी एट से डिवाइड करने पर शेषफल क्या होगा, ठीक। अब अभी तक क्या था कि सर ट्वेंटी सेवन था, नीचे था ट्वेंटी एट, तो आपने देखा एक का गैप आ रहा था, आपने सॉल्व कर लिया था। लेकिन यहाँ पर सेवन में और फोर्टी एट में गैप दूर दूर है, तो कोशिश करते हैं इसे फोर्टी एट के आसपास ले जाएं। तो सेवन की पावर फोर्टी टू है, सेवन का स्क्वायर करोगे वो बनता है फोर्टी नाइन, ठीक है, वो फोर्टी नाइन एट से एक बढ़ा है, तो इसे हम ये लिख सकते हैं फोर्टी नाइन की पावर ट्वेंटी वन। अब इसे डिवाइड करना है फोर्टी एट से, तो डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर बचेगा एक और एक की पावर इक्कीस हमेशा क्या बनेगा एक, तो शेषफल क्या हो गया सी। क्लियर। क्वेश्चन नंबर सोलह, ninety five into one zero five का मान क्या होगा भाई? सबसे पहले तो डी को खत्म कर दो, क्योंकि ये सामने डी देख के उलझन हो रही है, वन ये तो हो ही नहीं सकता, बाकी इसका जो भी आएगा वो आप खुद से सॉल्व करो।
होमवर्क है आपका ये, ठीक है। इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में चाहिए, क्वेश्चन नंबर फिर आगे डैश करके आंसर, ताकि और भी लोगों को पता चल सके। अब बाकी अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी, आपको अच्छी लग रही है, तो एक प्यारा सा कमेंट जो आपको पता है हमेशा बोलते हैं 143 ज़रूर करना, और दूसरा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हमें अच्छा लगेगा, मेरी मेहनत आपको समझ में आ रही है और मेरा पढ़ाया हुआ कैसा लग रहा वो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना, हमें अच्छा लगेगा तो और अगली वीडियोस बनाने में मजा आएगा, ठीक है। अगला सवाल, A cube plus B cube plus C cube. अब नंबर बड़े छोटे छोटे हैं, 12 का क्यूब, 8 का क्यूब, 4 का क्यूब, नंबर बड़े छोटे छोटे हैं, तो या तो सीधा सीधा हम अगर होते तो हम ज्यादा पचड़ों में पढ़ते ना, हम सीधा सीधा 12 का क्यूब लिखते जो कि होता है 17 28, ठीक है। क्यूब होता है 8 का क्यूब 512 जो कि माइनस का है, और 4 का क्यूब 64। इन दोनों को जोड़ के इससे घटा दो, 4 2 6 7 5, और जब इसको घटाओगे तो 8 में 6 गए 2, 2 सब में है, 12 में 7 गए 5, और 16 में 5 गए 11, 11 52, ऑप्शन सी करेक्ट है। हम तो सीधा सीधा ऐसे कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे एक और तरीका है, वो हम अगले सवाल में बताएंगे उसे कैसे करना है। मतलब इसी, इसी टाइप का एक और सवाल आगे है, वहां बताएंगे एक और तरीका है इस सवाल को करने का। बाकी ये यहाँ पे नंबर 12 8 4 सीधा सीधा था, तो अपन जरूरत नहीं है मतलब कुछ भी फॉर्मूला लगाने की या कुछ भी नहीं, सीधा सीधा क्यूब करो, खत्म, कैलकुलेशन फास्ट कर लोगे आराम से। एक संख्या को 7 से डिवाइड करने पर शेषफल आता है 4, उसी संख्या के वर्ग को 7 से डिवाइड किया जाए तो शेषफल क्या होगा? पहली बार में रिमाइंडर बचता है 4, तो दूसरी बार में जब उसका संख्या का स्क्वायर कर दिया गया तो रिमाइंडर का भी स्क्वायर हो जाएगा, तो 4 का स्क्वायर, इसे डिवाइड करना है 7 से, तो आ जाएगा 16/7, 7 दूनी 14 बचा कितना 2, यानी कि ऑप्शन बी इज करेक्ट. अगला सवाल बहुत बेहतरीन है, 8 अंकों की संख्या है 1 2 3 4 5 6 और एक्स वाई ये 8 से डिवाइड है, तो बोला गया एक्स और वाई के संभावित जोड़े क्या होंगे। बड़ा अच्छा सवाल है, मजा आ गया इस सवाल को देख के। देखो 8 से डिविजिबिलिटी का रूल आपको पता होगा कि 8 से जब भी कोई संख्या डिवाइड होती है तो आखिरी के 3 डिजिट डिवाइड होने चाहिए, यानी कि सिक्स एक्स वाई ये नंबर 8 से डिवाइड होगा तो पूरी संख्या डिवाइड हो रही होगी, ठीक है। अब सिक्स एक्स वाई को अपन ये लिख सकते हैं 600 प्लस एक्स वाई। अब ये क्यों लिखा, इसका एक रीजन है, आगे समझना। तो ये 600 जो नंबर है वो 8 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, चेक करके देख लो। तो हमें सिर्फ एक्स वाई को चेक करना पड़ेगा, इसलिए हमने इसको अलग अलग लिख लिया, वरना 600 लेके हर बार चलना पड़ता, ठीक है। तो कैलकुलेशन आपकी बढ़ती। तो एक्स वाई की अगर हम बात करें तो अगर हम एक्स की पहली वैल्यू 0 मान लें, मान लो एक्स की वैल्यू पहली हम 0 मान लें, ठीक है, तो वाई की वैल्यू क्या पॉसिबल है? आप बोलोगे भैया सीधी सी बात है 8 होनी चाहिए। फिर अगर हम एक्स की वैल्यू 1 मान लें, एक्स की वैल्यू हमने 1 मान ली, ठीक, तो आप बोलोगे यहां ना लिखो, इसे ऊपर ही लिख देते हैं। तो एक्स की वैल्यू अगर हमने 1 मानी, ठीक है, तो आप बोलोगे यार 1 है, 8 दूनी 16 होता है, 2 होना चाहिए, यानी कि 6। जब ये 8 एकम 8, ये 8 दूनी 16, तो अगला यहाँ पे 24 होना चाहिए, 3, फिर 8 चौक 32 होना चाहिए, ये 4। तो ऐसे धीमे धीमे आगे बढ़ते जाएंगे और लास्ट में जो नंबर आएगा मच्छर और कीड़े मकोड़े बड़े आ जाते हैं बीच बीच में, ठीक है। तो लास्ट नंबर क्योंकि टू डिजिट का है तो आखिरी नंबर 96, ये कितनी बार होता है 12 बार, तो 12 नंबर तो ये सीधे सीधे हो गए कि 12 पॉसिबिलिटी है एक्स और वाई के मान के, 12 पॉसिबिलिटी तो सीधे सीधे दिख गई। एक पॉसिबिलिटी और है जहां पे एक्स की वैल्यू हम 0 और 0 रख सकते हैं, क्योंकि याद है ये 600 नंबर भी तो डिवाइड हो रहा है, तो एक नाम नंबर ये हो गया, बाकी 12 नंबर ये हो गया, तो टोटल जो जोड़े निकले वो कितने होंगे सी 13। क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर 20, हमसे बोला गया है 4 और 7 से विभाज्य 3 अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो। बड़ा आसान सा सवाल है, ऑप्शन दे रखे हैं तो हम ये नहीं करेंगे 999 में सात चौक अट्ठाईस से डिवाइड करना, ये बिल्कुल नहीं करना, ऑप्शन से खेलो इस टाइप के सवाल को। देखो 4 का डिविजिबिलिटी रूल ये होता है कि आखिरी के 2 डिजिट 4 से डिवाइड होने चाहिए, तो 990 के 90 4 से डिवाइड नहीं हो रहा, 70 भी डिवाइड नहीं हो रहा, अब बचा 80 और 60, अब 7 से चेक कर लो तो 14 70 98 होता है, तो बी पॉसिबिलिटी है, 960 तो कोई चांस ही नहीं 7 से, तो ऑप्शन बी आसान था ना। क्वेश्चन नंबर 21, हमसे बोला गया पी और क्यू के मान के निम्नलिखित में से कौन सा युग्म 6 अंकों की संख्या 674 पी क्यू 0 को 3 और 11 से दोनों से विभाज्य बनाता है। 674 पी क्यू और ये 0, ठीक है। यार ये पतंगें बड़ी उड़ रही है, पता नहीं रूम में कहां से आई, क्योंकि लाइट ज्यादा लगी ना, तो चलो मैनेज करते हैं आज, ठीक है। तो 674 पी क्यू 0 ये नंबर हमारे पास है और ये 3 और ये 11 इन दोनों से डिविजिबल है। ऑप्शन दे रखे पी और क्यू के मान हमसे पूछेंगे और बोला गया पी और क्यू 0 नहीं हो सकते, नॉन जीरो नंबर है, ठीक। तो 11 का डिविजिबिलिटी रूल आपको पता होगा कि 6 4 10 और क्यू यानी कि 10 प्लस क्यू माइनस सात प्लस पी प्लस जीरो यानी कि सेवन प्लस पी, ये या तो जीरो होगा या 11 का मल्टीपल होगा, हम जीरो मान लेते हैं। इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा तीन प्लस क्यू माइनस पी बराबर जीरो, या फिर ये भी लिख सकते हैं पी माइनस क्यू बराबर थ्री, यानी कि पी और क्यू का अंतर कितना आ रहा है तीन। अब ऑप्शन से चेक कर लो, ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। ऑप्शन बी हमें तीन से चेक करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि एक पॉसिबिलिटी ग्यारह से डिवाइड होने की यही है कि पी माइनस क्यू तीन होना चाहिए, तो वो तीन एक ही ऑप्शन बन रहा, काम खत्म, तीन से चेक करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अच्छा सवाल है, ए बी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, और वो उसके वर्गमूल के है, यानी कि ए हमारा है वो प्रोपोर्शनल है अंडर रूट बी के। उसके बाद सी के घन के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि घन मतलब सी का क्यूब और इनवर्सली मतलब नीचे बटे में आ गया सी का क्यूब। तो ये इक्वेशन हमारे सामने एक बन जाती है। तो अगर इसे हम सॉल्व करें तो हम ये लिख सकते हैं ए बराबर के root B upon C cube, जहां पे के एक कांस्टेंट है जो हर बार फिक्स रहेगा, उसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, ठीक है। ये सवाल में बोल रखा है, लेकिन आ, और दो इक्वेशन उन्होंने दे रखी, ए बराबर पंद्रह, बी बराबर सत्ताईस, सी बराबर दो, और दूसरे केस में ए बराबर नौ, सी बराबर दो, तो दोनों जगह सी बराबर दो और सी बराबर दो ये तो सेम ही आ रहा है। तो अगर हम एक दूसरे को जब डिवाइड करेंगे तो सी सी तो कट जाएगा, तो खाली में ए और बी से मतलब है। तो पहले केस में पंद्रह बराबर रूट बी यानी कि रूट सत्ताईस, दूसरे केस में ए है नौ और यहाँ बटे में रहेगा रूट के अंदर, ये जीरो नहीं बराबर गलत लगा दिया हमने, ठीक है। रूट के अंदर हमें बी की वैल्यू पूछी गई है और सी अगर बटे सी क्यूब दोनों में आएगा और सी दो दो है तो सी सी तो कट गया, ठीक। सॉल्व करो, पाँच सॉरी तीन पचे पंद्रह, एक मिनट, हम्म, तीन पचे पंद्रह, तीन तिरका नौ, तो रूट बी की वैल्यू हो जाएगी तीन इंटू सत्ताईस का मतलब थ्री रूट थ्री बटे पाँच, तो पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, नीचे पच्चीस सिर्फ एक में है, चेक कर लो, ऊपर टू फोर्टी थ्री ही आएगा, तीन तीन नौ, नौ का स्क्वायर इक्यासी और रूट थ्री का थ्री, इक्यासी में तीन का गुणा करोगे टू फोर्टी थ्री और नीचे क्या पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ठीक है। तो आसान सवाल था और ये बाईस से पूछा गया था और अच्छा सवाल था। क्वेश्चन नंबर तेईस बोला गया थ्री सिक्सटी थ्री से डिवाइड करने पे सत्रह प्राप्त होता है, उसी संख्या को ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा भाई, ग्यारह से सत्रह में डिवाइड कर दो, आंसर क्या आ गया छह। इस टाइप के सवाल पहले बता चुके हैं, आसान था इसलिए हमने करवा ही दिया। ये सवाल हम शॉर्ट्स में करवा चुके हैं भाई, तो ये हम नहीं करवाएंगे, ठीक है। इसका आंसर क्या आएगा आप लोग हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। ये वाला सवाल हम शॉर्ट्स में करवा चुके हैं और ये भी करवाया था और होमवर्क के लिए एक सवाल दिया था, जिन्होंने शॉर्ट्स देखे उन्हें पता होगा, नहीं देखे तो देखो भाई, वो बहुत अच्छी अच्छी चीजें बताते हैं शॉर्ट्स में। हाँ, ये वाला सवाल फिर से वापस आ गया हमारे सामने, चलो इसे करते हैं। हमसे बोला गया है पच्चीस का क्यूब माइनस पचहत्तर का क्यूब प्लस पचास का क्यूब। अब वही पहले वाले केस में बारह था, आठ था और चार था, ठीक है, तो वहां पे तुम्हें क्यूब पता था। अब पच्चीस का क्यूब एक बार शायद पता हो, पचास का और पचास का पता होगा, पर पचहत्तर का नहीं पता होगा किसी को मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, करोगे कैसे, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि अगर A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी होता है एक कंडीशन में जब A plus B plus C क्या हो, जीरो हो जाए। अगर a plus B plus C zero हो जाए तो कंडीशन ये होती है कि a cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी। यहां चेक करो, a को मान लो पच्चीस, b को मान लो माइनस का पचहत्तर और c को मान लो पचास, तो पच्चीस माइनस का सेवेंटी फाइव और प्लस का फिफ्टी, देखो जीरो बन रहा है, इसका मतलब थ्री ए बी सी हमें निकालना है। तो थ्री ए कितना है ट्वेंटी फाइव, बी कितना है माइनस का सेवेंटी फाइव और सी कितना है फिफ्टी। सॉल्व करो, पच्चीस तिया पचहत्तर और ये होगा पचहत्तर, पचहत्तर का स्क्वायर क्या होता है, बड़ा आसान तरीका है, तो ये माइनस सेवेंटी फाइव का स्क्वायर इंटू पचास। जब भी ऐसा कोई नंबर हो जिसके लास्ट में पांच हो उसका स्क्वायर निकालना, तो पांच का स्क्वायर लिखो पच्चीस, और सात है तो सात के बाद आता है आठ, आठ सत्ते छप्पन, तो छप्पन पच्चीस गुणा पचास, और यहाँ पे लगा होगा माइनस, तो प्लस वाले ये तो हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, माइनस वाले हो सकते हैं, जीरो जीरो दोनों में। चलो सॉल्व कर लेते हैं, पाँच से पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तो आखिरी में टू फाइव जीरो आना चाहिए, टू फाइव जीरो एक में ही है बी में, तो ऑप्शन बी छब्बीस का, ठीक है। यार ये पतंगे बड़ी परेशान कर रही हैं भाई, आप लोगों को दिख रहा होगा स्क्रीन पे, देख रहे हो कितनी मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए। चलो अगला सवाल, फोर फाइव सिक्स सेवन में कौन सी छोटी सी छोटी संख्या जोड़ी जाए कि योगफल सेवन से डिवाइड हो जाए। ये सवाल आप खुद करोगे घर से और इसका आंसर हमें कमेंट सेक्शन में चाहिए, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, नौ अंकों की संख्या eight three P nine three six seven eight Q, ये है सेवेंटी टू से डिवाइड, इसका मान क्या होगा? नंबर ये है एट थ्री पी नाइन थ्री और सिक्स सेवन एट क्यू, ठीक। आपको एक बात बताऊँ कि सेवेंटी टू का अगर हम फैक्टर निकालें तो आठ और नौ आ जाएंगे, ठीक है। तो पहले आठ का चेक कर लेते हैं। आठ का डिविजिबिलिटी का रूल ये होता है कि आखिरी के तीन डिजिट डिवाइड होने चाहिए, यानी कि ये सेवन एट क्यू, तो आठ से अगर हम सेवन एट क्यू में डिवाइड करें, ठीक, तो आठ ने बहत्तर, यहाँ आ जाएगा छः, क्यू बचा तो छः के साथ एक ही पॉसिबिलिटी नंबर है यानी कि चार, जब यहाँ पे चार होगा तभी ये कटेगा पूरा, तो क्यू की वैल्यू तो पता चल गई हमें चार आएगी, ठीक, क्यू का आंसर पता चल गया। अब इसे यहाँ पुट कर देते हैं, क्यू के आंसर को चार, ये चार आ गया। अब हमें चेक करना है किसका, नौ का। नौ का बड़ा आसान होता है, सिंपल सा यूनिट डिजिट चेक करने होते हैं। हाँ देखो नौ तो कट गया, छः तीन नौ भी कट गया, उसके बाद आठ, आठ सात पंद्रह, तीन अठारह ये भी कट गया, आठ और चार बारह, बारह में कितना जोड़ दें ताकि नौ से डिवाइड हो जाए, तो आप बोलोगे बारह छः अठारह यानी कि छः जोड़ दो, तो पी की वैल्यू यहाँ से छः निकल आई, तो सॉल्व कर लो, छः के स्क्वायर छत्तीस, क्यू चार यानी कि चार चौको सोलह प्लस बारह, तो छत्तीस और सोलह बारह ये बनेगा चौंसठ, चौंसठ का क्या होता है आठ, आसान था, ठीक है। तो ये आप नोटिस करो cgl 22 में डिविजिबिलिटी के सवाल सबसे ज्यादा पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है, सी तो हो नहीं सकता, होमवर्क है आपके लिए, घर से करो, इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। और हम चेक करेंगे जिसने सारे क्वेश्चन के आंसर बताए अगले VIDEO में उसका नाम लेंगे हम, ठीक है। ये बहुत बढ़िया सवाल है और मतलब आसान सवाल है, मजेदार, मजा आया इसे करने में, और कुछ लोग शायद कंफ्यूज हो रहे होंगे बट आसान है। एन को छह से डिवाइड करते हैं तो शेषफल आता है तीन, बोला गया n square plus five n plus आठ को छह से डिवाइड करने पे शेषफल क्या होगा। ये वही वाला सवाल है कि भाई रिमाइंडर तीन आया है, अगर हम संख्या का स्क्वायर कर दें तो क्या आएगा, यानी कि एन स्क्वायर कर दें। सेम वही यहाँ पे स्क्वायर की जगह इतनी बड़ी क्वेश्चन दे रखी है, कुछ नहीं करना, एन की जगह ये रिमाइंडर को पुट करो, जिससे डिवाइड करना उससे डिवाइड कर दो, आंसर निकाल दो। तो तीन का स्क्वायर नौ, तीन पचे पंद्रह और आठ, ठीक, नौ आठ सत्रह पंद्रह बत्तीस, बत्तीस बटे छह करोगे छप्पन तीस, रिमाइंडर क्या आ गया दो। क्लियर। क्वेश्चन नंबर 31 बहुत बढ़िया सवाल है और इसमें समझ में आ गया होगा लोगों को 2022 में कि ऐसे सवाल ही बनते हैं, वो मजेदार सवाल है। देखो भाई बोला गया थ्री की पावर फिफ्टी प्लस नाइन की पावर ट्वेंटी सिक्स प्लस नाइन की, सॉरी ट्वेंटी सेवन की पावर एटीन, नाइन की पावर ट्वेंटी एट और नाइन की पावर ट्वेंटी, ये ट्वेंटी नाइन होगा यहाँ पे, ये गलत प्रिंट हुआ है, ये ट्वेंटी नाइन है, ठीक है। किस पूर्णांक से विभाज्य है? तो देखो सबको पहले एक ही नंबर में लिया हो तो हमें लग रहा है नौ में अगर हम बना लें तो ज्यादा आसान रहेगा। तो तीन की पावर पचास है, इसे हम लिख सकते हैं नौ की पावर पच्चीस प्लस नौ की पावर छब्बीस तो लिखा ही हुआ है। और जैसे हमने पच्चीस छब्बीस देखा तो हमें पता चल गया नौ की पावर ही सत्ताईस ही होगा, चेक कर लो चाहो तो, नौ की पावर अट्ठाईस प्लस नौ की पावर उनतीस, ये हमने सत्ताईस खुद से ऐसे लिख दिया। सत्ताईस की पावर है अठारह और सत्ताईस होता तीन का क्यूब, तो अठारह गुणा तीन चौवन, चौवन का आधा, क्योंकि तीन को मैं नौ बनाना है, सत्ताईस देखा। बाकी तो पच्चीस छब्बीस जहां दिखाई पड़ा उधर अट्ठाईस दिखा, हम समझ के बीच का नंबर सत्ताईस ही होगा।
अब इसे सॉल्व करना है तो 9 की पावर 25 हम ले आए कॉमन, तो 1 प्लस नौ प्लस नौ का स्क्वायर प्लस नौ का क्यूब प्लस नौ की पावर 4। ये चेक करना किससे डिवाइड होगा भाई, इसे सॉल्व करने में सच में मेहनत लगने वाली है, टफ सवाल यहां से बनेगा, अब टाइम लगेगा। कैसे करते हैं देखो, इतना हमें पता है कि 9 और एक 10 बन जाएगा, ये तो फिक्स है, 10 बन गया तो इसे हम 10 लिख दें पहले ही, ठीक है, 10 हमने इसे लिख दिया, 10 प्लस 9 का स्क्वायर प्लस 9 का क्यूब प्लस 9 की पावर 4। इतना हमें पता है कि ये 2 से नहीं कटने वाला, 5 से नहीं कटने वाला, क्योंकि जो भी आएगा प्लस, क्योंकि यहाँ से 0 और 5 तो बनने वाला है नहीं, और 0 5 जब बनेगा नहीं तो 5 से नहीं कट सकता, और ये 9 का मल्टीपल होगा, 9 का स्क्वायर 9 का क्यूब 9 की पावर 4, ये 2 से भी नहीं कटेगा। अब खाली बचे ऑप्शन 7 और 11, चेक कर लेते हैं। सबसे पहले बी ऑप्शन 11 से चेक करते हैं, तो अगर हम इसे हम 11 से डिवाइड करें तो 10 तो 10 रहेगा, प्लस 10 में जब 9 से भाग देंगे तो हो जाएगा माइनस का 2, और माइनस का 2 का स्क्वायर यानी कि 4, 9 का क्यूब यानी कि माइनस दो का क्यूब माइनस का 8, प्लस 2 की पावर 4 यानी कि 16। हमने 11 से डिवाइड किया तो ये उनके रिमाइंडर आ रहे हैं, ठीक है, तो 10 4 14 और 16 30, 30 में 8 गए 22, और 22 हमारा 11 से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, यानी कि 11 हमारा क्या होगा करेक्ट आंसर। 7 से चेक करने की जरूरत नहीं है। फिर से समझ लो हमने किया क्या, यहां तक यहां तक सबको समझ में आ गया भाई हमने 9 की पावर 25 कॉमन ले ली थी, 10 बचा, 1 प्लस 9 इसे 10 कर दिया। अब हम इसे 11 से भाग देके चेक कर रहे हैं कि भाई ये डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा। तो उसके लिए करना सिर्फ इतना, जब 11 से आप इसको डिवाइड करोगे तो 11 से 10 में करोगे तो 10 रिमाइंडर, प्लस 11 से 9 की पावर 2 में जब डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर बचेगा माइनस का 2, माइनस दो का स्क्वायर प्लस का 4, सेम ऐसे ही माइनस का 8 और यहाँ प्लस का 16। इसे सॉल्व कर लिया तो बचा 22, और 22 हमारा 11 से डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब पूरा नंबर भी 11 से डिवाइड हो रहा होगा। तो यहाँ पे आपको ये पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि 9 का क्यूब तो लोगों को पता होगा, प्लस 9 की पावर 4 नहीं पता होगा, बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 32 बोला गया 43 और 481 के बीच में कितनी संख्या 9 द्वारा विभाज्य है। हम आधा सॉल्व करेंगे, आधा आप लोग सॉल्व करोगे। 43 आप बोलोगे पहला नंबर तो सीधा सीधा हो गया 45, और जब दूसरा नंबर होगा तो इसमें 9 जोड़ दो यानी कि 54, डॉट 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 डॉट, आखिरी नंबर है 481, तो इसमें 9 से भाग देके देख लो, तो 9 अपना 45, 3 1, आप बोलोगे 9 3 27, बचा कितना 4, यानी कि इससे 4 माइनस कर दो 481 से, तो हमारा नंबर पता चल जाएगा। तो आखिरी नंबर कितना हो गया, ये होगा 477। तो यहां से नंबर शुरू हुआ, यहां पे खत्म हो रहा नंबर। चलो हम ही सॉल्व कर देते हैं पूरा यार, क्या आप लोग करोगे, ठीक है, किसी किसी को शायद ना आए। तो अब हमें पता करना कितने नंबर बीच में पड़ना, तो अगर कभी भी नंबर निकालना हो तो कुछ नहीं करना, इससे इसको डिवाइड कर दो, 9 से भाग दे दो, प्लस 1 कर दो, तो 477 माइनस फोर्टी फाइव बटे नौ प्लस वन। ये हर बार ऐसा करना है, मान लो अगर 10 से चेक करना हो तो 10 से भाग दे देते, अगर 15 से चेक करना है तो 15 से डिवाइड कर दो, ठीक। तो 7 में 5 गए 2, 7 में 4 गए 3, 432 बटे नौ प्लस वन। इसे जब सॉल्व करोगे तो 9 चौक 36, ठीक है, सात से नौ अट्ठे बहत्तर प्लस वन, अड़तालीस है एक उनचास। ऑप्शन सी क्या हो गया, करेक्ट आंसर। क्लियर। चलो क्वेश्चन नंबर 33, एक नंबर दे रखा है बड़ा सा 246837 को 13 से भाज्य बनाने के लिए इसमें क्या घटाना चाहिए। मेरे हिसाब से ये सवाल आपको खुद करना चाहिए, ये आपका होमवर्क है और इसका आंसर आप लोग बताओगे नीचे कमेंट सेक्शन में, बस 13 से डिवाइड करना है। अगला क्वेश्चन, के की एक वैल्यू दे रखी है, बोला गया ये 3 की पावर ए से डिवाइड है, तो ए की मैक्सिमम वैल्यू ज्ञात करो। तो आपको बेसिकली पता करना है कि इस सवाल में कितने तीन हैं। तो 42 into twenty five into fifty four into one thirty five, check करते हैं। 42 सात छंग बयालीस यानी कि एक तीन आ रहा, तो एक तीन तो यहां से आ गया, 25 में एक भी नहीं आएगा, 25 को काट दो। चौवन की बात करें तो अठारह तीन चौवन, सत्ताईस दूनी चौवन, तीन की पावर तीन होता सत्ताईस, तीन, ठीक। उसके बाद बात करें 135 की तो ये होता है 45 तिया और 45 में दो और तीन एक, यानी तो यहां भी तीन निकल आए, तो तीन तीन छह एक सात, तीन की पावर सात, तो ए की वैल्यू क्या आ गई सेवन। क्वेश्चन नंबर 35, एक से लेके 430 तक कितनी संख्याएं 7 और 11 दोनों से डिविजिबल हैं। तो पहला नंबर तो आपको 7 और 11 बोला गया तो 77 से चेक करना, तो पहला नंबर तो 77 ही हो गया, ठीक। हमसे बोला गया 430 तक, तो मेरे हिसाब से सात छंग बयालीस होता है, वो पार चला जाएगा तो पांच ही बार जाएगा, तो ऑप्शन सी। बाकी आप चेक कर लेना, जो 77 है इसमें 5 का मल्टीप्लाई कर लो, जो नंबर आएगा वो मैं उम्मीद है 430 से कम होगा, ठीक है। तो पहला नंबर 77 था, पांचवा नंबर ये है, और मैं हमसे 430 से नीचे की संख्या पूछी गई है। क्लियर, तो 35 भी हो गया। क्वेश्चन नंबर 36, 36 9435 को 7593 से जोड़ा जाता है, 2607 को घटाया जाता है, तो परिणाम किससे विभाजित होगा? यूनिट डिजिट सबसे अच्छा, 5 और 3 हो गए 8, 8 में 7 के बचा आखिरी में 1, तो अगर 1 होगा आखिरी में तो 5 से नहीं कट सकता, 10 से नहीं कट सकता, 4 से नहीं कट सकता, सिर्फ और सिर्फ 3 से कटेगा। समझ गए, पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। बाकी अगर पूरा सॉल्व भी करना होता तो इतना बड़ा सवाल नहीं था, ठीक है। ये पतंगे कुछ ज़्यादा हो रही है, इनका कुछ करना पड़ेगा यार। ये चलो ज़्यादा सवाल बचे नहीं, फटाफट निपटाई देते हैं, क्या इन लोगों का करेंगे, कल से वीडियो दिन में शूट करेंगे कैसे भी जुगाड़ लगा के। हाँ, एक संख्या को 221 से डिवाइड करने पर शेषफल 30 आता है, उसी संख्या को 13 से डिवाइड किया जाए तो शेषफल क्या आएगा? तो कुछ नहीं करना, रिमाइंडर को डिवाइड कर दो 13 से, तो 13 दूनी 26 बचा 4, तो ऑप्शन डी क्या होगा, correct answer. Question number 38, एक विभाजन योग में भाजक भागफल का 10 टाइम्स है और शेषफल का 4 टाइम्स है। शेषफल दे रखा 45, तो रिमाइंडर हमारा 45 दे रखा है, तो हम यहां से ये बोल सकते हैं जो डिवाइजर होगा डिवाइजर होगा वो क्या बोल रखा है, शेषफल का फोर टाइम्स है, तो 45 दूनी 90 दूनी 180 निकला है डिवाइजर। हमसे बोला गया भागफल, सॉरी डिवाइजर जो है वो क्वोशेंट का टेन टाइम्स है, तो अगर हमें क्वोशेंट निकालना हो, ये टेन टाइम्स है तो दस से भाग दो। ये अगर किसी को ना समझ में आया तो हिंदी वाले समझो, भाजक भागफल का दस गुना है, भाजक भागफल का दस गुना है, इसका मतलब अगर भाजक हमारा 180 है, ठीक, तो भागफल से 10 डिवाइड कर दें, समझे नहीं, देखो भाजक भागफल का 10 गुना है, भाजक हमारा निकल आया 180, भागफल का 10 गुना है, तो यानी कि 10 का जब गुणा करोगे तब जाके 180 बनता है, तो 10 हम भाग दे दें तो भाजक भागफल में पता चल जाएगा कितना है 18। अब हमसे कुछ भी नहीं करना, सवाल सॉल्व। बोला गया भाज्य क्या है, भाज्य हमेशा होता है, यानी कि जो हमारा डिविडेंड होता है वो हमेशा क्या होता है, डिवाइजर और क्वेश्चन का मल्टीप्लाई प्लस रिमाइंडर। तो 18 इंटू एक सौ अस्सी, रिमाइंडर कितना है प्लस का 45, इसे सॉल्व कर लो, आखिरी में 5 आएगा, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ठीक है, और अठारह अट्ठे तीन सौ कुछ, तो यही होगा ऑप्शन डी, ठीक है। ये जो लाइन थी ना ये कैसे निकला फिर से समझ लो, भाजक हमारा निकल आया 180, भागफल का 10 गुना, तो भागफल हमारा निकल आएगा 18। क्वेश्चन नंबर 39, सात अंकों की एक संख्या है जो कि 75 से डिवाइड है, P एक भाज्य संख्या नहीं, यानी कि P एक अभाज्य संख्या है, P और Q के मान क्या होंगे, बड़ा आसान सा सवाल है। तो ये नंबर है six seven eight P three seven Q, ये 75 से डिवाइड है, तो अगर ये नंबर 75 से डिवाइड होगा तो 75 में दो चीजें होती हैं, एक है 25 और एक है 3। तो 75 से डिवाइड होने के लिए 25 से डिवाइड होना चाहिए और 25 से डिवाइड होने के लिए आखिरी के दो डिजिट 25 से होने चाहिए। तो अगर इसे हम 25 से डिवाइड करें तो Q की जगह एक सिंगल पॉसिबिलिटी है 5, तो ये नहीं हो सकता, तो यहाँ पे नंबर ये निकल आएगा six seven eight P three seven और 5। हमसे पूछा गया पी और क्यू के मान, क्यू का निकल आया, अब हमसे 3 का और चेक कर लो, 3 के लिए वही यूनिट डिजिट का जितने डिजिट है उनका सम कर दो, तो देखो सात छः तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, ये तो कट गया, ठीक, ये वाला हिस्सा तो 3 से कट गया, सात तीन दस पाँच पंद्रह, ये भी कट गया, यानी कि पी की वो वैल्यू होगी जो 3 से कट रही हो, तो पी की वैल्यू 2 नहीं हो सकती, ये 2 भी नहीं हो सकती, option B is correct, P की वैल्यू 3। क्लियर, देख रहे हो रिमाइंडर के और डिविजिबिलिटी के कितने सवाल आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 40, 88 से डिवाइड 5 अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? ये भाई होमवर्क है आपके लिए, ठीक है, अब ये हम सॉल्व नहीं करते घूमेंगे आपके लिए, ठीक है। बाकी 88 का है तो हिंट दे रहा है आपको, 11 और 8 का चेक कर लो, आखिरी के 3 डिजिट चेक कर लो 8 से, और बाकी 11 का तो डिविजिबिलिटी आपको पता ही है कैसे करना है, ठीक है, सॉल्व कर लेना। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 को 9 से डिवाइड किया जाए तो शेषफल क्या होगा?
भाई इस टाइप के सवाल में आपको पता है जितने डिजिट है उनका सम करना होता है, तो 9 9 कट गया, 8 और 1 भी 9 से कट जाएगा, 7 2 9, 6 3 9, 5 4 9, सारे नंबर 9 से कट गए। इसका मतलब रिमाइंडर कितना बचेगा, शून्य। जिसको ये समझ में नहीं आया फिर से समझो, अगर कोई नंबर उसका डिजिट का सम 9 से डिवाइड हो रहा हो तो वो नंबर भी 9 से डिवाइड होता है। तो हमने ये चेक किया जो, आ, जो डिजिट थे, जैसे 9 कट गया 9 से, ठीक है, 8 और 1 कट गया, 7 और 2 कट गया, ऐसे हमने सारे चेक कर लिए, ठीक है। 42, एक 7 अंकों की संख्या में इसका छोटा मान क्या होगा जबकि संख्या 8 से डिविजिबल है, तो 8 से संख्या को डिवाइड करना, हम बीच इसकी जगह हम x मान लेते हैं, ठीक। तो ये मेरे हिसाब से हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे हम x की वैल्यू पुट करनी है, होमवर्क आप लोग करोगे। 43 सेम सवाल हम करवा चुके हैं, a cube minus b cube का फॉर्मूला लगेगा, कर लेना। इसका आंसर भी आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। ये वाला क्वेश्चन भी हम करवा चुके हैं, ये भी आप करवाओगे। हमने बोला ना 52 क्वेश्चन है तो सारे हम नहीं करेंगे, आधे आपको भी करना है, क्योंकि जो सेम सवाल है वो आप प्रैक्टिस के लिए आपको दे रहे हैं। 44 भी आप करोगे। क्वेश्चन नंबर 45, किसी भी कोई भी एक 6 अंकों की संख्या जो 3 अंकों की संख्या को दोहरा के बनाई जाती है हमेशा विभाज्य होती है। मतलब ऐसी कोई संख्या है जो 3 अंक जिसमें रिपीट हो रही है, जैसे नंबर मान लेते हैं 1 2 3 1 2 3, अगर ऐसा कोई नंबर आपके सामने आ जाए कभी भी तो हमेशा ध्यान रखना वो नंबर 7 से 11 से 13 से और 1001 से डिवाइड होता है। तो ऑप्शन क्या होगा, सी हमारा करेक्ट होगा। वो नंबर हमेशा 7, 11 और 13 से डिवाइड होता है, क्योंकि इन तीनों का मल्टीपल ही है 1001, ठीक है, क्लियर। चलो अगला सवाल, एक 7 अंकों की संख्या 33 से विभाज्य ए बी सवाल, ये सवाल हम शॉर्ट्स में करवा चुके हैं, इसका आंसर आप बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में। Question number a cube minus b cube, खुद से करके लाना है आपको घर से, इसका आंसर बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन नंबर 48, एक संख्या, ये भी आपके होमवर्क है, ये इस टाइप का सवाल अभी हमने करवाया आज ही वाली वीडियो में, ठीक है। अच्छा एक चीज जानना, जो सवाल हम दे रहे हैं वो आपको कंप्लीट करने, अगर नहीं करोगे दोस्त नुकसान आपका, क्योंकि हमने सवाल आपको समझा दी एक बार, प्रैक्टिस के लिए सवाल आपके लिए छोड़ रहे हैं, बाकी, बाकी हम करवा सकते हैं चाहे तो, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिस के लिए छोड़ रहे हैं। एक लॉक है जहां पे 4 अंकों का पिन है ए बी सी डी, उसमें जो कि अंक शून्य नहीं है, नॉन जीरो नंबर है, बी बराबर टू ए, सी बराबर टू बी, डी बराबर टू सी। तो मान लो ए बी सी और डी, ये 4 अंकों का पिन है। अगर हम ए को 1 मान लें तो बी इसका जस्ट डबल, बी बराबर टू ए तो ये 2, सी इसका डबल तो 4 और ये 8। तो एक यही पॉसिबल नंबर है 1 2 4 8, यही पिन हो सकता है, क्योंकि अगर हमने ए को 2 माना और ये सारे सिंगल डिजिट के नंबर है तो बी तो 4 हो जाएगा, सी 8 हो जाएगा, प्लस डी 16 हो जाएगा, 16 हो गया 2 डिजिट का, अपन को चाहिए सिंगल डिजिट का, तो 1 2 4 8 ये नंबर आ गए।
ठीक, अब ये नंबर किससे किससे डिविजिबल है, तो दो तीन दो तीन दो तीन दो तीन, ये तो सब में कॉमन है। हमें चेक करना तेरह पांच सात और ग्यारह, पांच से तो नहीं हो सकता क्योंकि आखिरी में आठ आ रहा है। तेरह सात और ग्यारह से हमें ये चेक करना है कि भाई डिविजिबल है या नहीं है। चलो अब सबसे पहले तेरह से शुरुआत करते हैं। अगर हम तेरह का भाग दें इसमें, अच्छा तेरह का डिविजिबिलिटी का रूल आपको पता होगा, आखिरी के तीन डिजिट यानी कि टू पेयर बना लो और एक दूसरे से डिवाइड, मतलब एक दूसरे से घटा दो, तो टू फोर्टी एट में से अगर हम एक माइनस कर दें तो टू फोर्टी सेवन, यही तेरह का होता है, यही सेम होता है सेवन का भी, ठीक है, तो काम आ जाएगा। तो सबसे पहले तेरह से भाग देके देखो, इसमें तेरह एकम तेरह बचा कितना ग्यारह और तेरह ने एक सौ सत्रह, तो ये पूरा पूरा कट गया, यानी कि ऑप्शन क्या होगा, ए इज करेक्ट। जैसे जैसे हम वीडियो के लास्ट में पहुंच रहे वैसे वैसे ये पतंगे बढ़ती जा रही हैं, परेशान करती जा रही हैं। चलो अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, ये भी सवाल पूछा गया हमसे, बोला गया है ये यहाँ पे वन होगा शायद, वन टू बाई नाइन होगा ये, हम्म ठीक है। तो हमसे पूछा गया इस क्वेश्चन में कि आरोही क्रम में क्या है, यानी कि छोटे से बड़ा, ये हमसे पूछा गया है। तो नंबर है one upon eleven, two upon nine, two by three और फोर बाई फाइव। एक काम करो, सब में अपनी तरफ से एक एक जीरो ऐड कर लो, तो ये दस बीस बीस चालीस, तो ये आ जाएगा पॉइंट नाइन, ये आ जाएगा नौ दूनी अठारह, ठीक है, तो टू पॉइंट टू, तीन से बीस में भाग दोगे तो सिक्स पॉइंट सिक्स और पाँच से करोगे तो पाँच अट्ठे चालीस आठ। तो ये तो पहले से ही आरोही क्रम में छोटे से बड़ा, तो हमारा आंसर क्या हो गया ए। तो इस टाइप के सवाल में आप ना भी जीरो बढ़ाते पॉइंट जीरो नाइन हो जाता तब भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जीरो बढ़ा लोगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। और डबल जीरो बढ़ा सकते हैं, एक की जगह सौ कर दो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन आपके लिए होमवर्क है। लास्ट में क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, एक नौ अंकों की संख्या दे रखी है, नाइनटी नाइन से डिविजिबल है, टू ए प्लस बी का मान क्या होगा, ये सवाल भी हमने शॉर्ट्स में बताया है। तो ये सारे सवाल आपको करने हैं और हमारा number system यहाँ पे खत्म, अब आगे कोई सवाल है नहीं मेरे पास, ठीक है। तो बस इस VIDEO में इतना ही, और हमने बावन सवाल है, मेरे हिसाब से तीस के आसपास हमने सवाल किए होंगे और बीस शायद सवाल ऐसे होंगे जो आपके लिए हमने छोड़ दिए, जो आपको कंप्लीट करने हैं, क्योंकि वो वही बात ना, प्रैक्टिस करनी भी इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी सवाल हमने किए हैं वो अच्छे से आपने अगर समझ लिए हैं, समझने का तरीका हमने आपको बता दिया, VIDEO देखो, VIDEO को पॉज करो, सवाल को खुद ट्राई करो, फिर आगे बढ़ो। और जो सवाल हमने छोड़ दिए आपके होमवर्क के लिए, वो सारे सवाल आपको ट्राई करने हैं। तो बस इस VIDEO में इतना ही। बाकी अगर VIDEO यहाँ तक देखी है तो एक प्यारा सा कमेंट वन फोर थ्री का जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मेरी राइटिंग इतनी अच्छी नहीं है, मैनेज कर लेना, ठीक है। तो बस इस VIDEO में इतना ही, हम मिलेंगे नेक्स्ट VIDEO में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, मजा करो, ऐश करो, खुश रहो, खुश रखो, बाय।